स्टार्ट करने से पहले आपको बताना चाहूँगा कि हम लोगों का पीटी क्रैश कोर्स स्टार्ट हो चुका है, जिसके अंदर हम लोगों आपको NCERT topic wise previous year questions, India year book, economic survey, reports और सर्वे, अदर रिपोर्ट्स और सर्वेज, 1 ईयर current affairs, C set के अंदर मैथ्स, इंग्लिश, रीजनिंग और मैथ्स, इंग्लिश, रीजनिंग और इंग्लिश कॉम्प्रिहेंसिव, और इसके साथ साथ जितना भी पोर्शन आप लोगों को पीटी के लिए इंपॉर्टेंट है वो सारा करवाएंगे। साथ में आपको टेस्ट सीरीज अवेलेबल करवाएंगे, जो कि पूरा 100 टेस्ट आपको अवेलेबल करवाकर पीटी के सक्सेस को श्योर करवाएंगे। तो जो भी स्टूडेंट हमारे इस पीटी के कोर्स को ज्वाइन करना चाहता है वो हमारे दिए गए नंबर्स पे कॉल करे, व्हाट्सअप करे या फिर वो किसी भी तरीके से हमसे कांटेक्ट करे, हम अपने आप इन्फॉर्मेशन बाकी प्रोवाइड कर देंगे। आओ अब टॉपिक स्टार्ट करते हैं।
हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब। दोस्तों, America दुनिया का सबसे बड़ा गुंडा कहो, सबसे बड़ा ताकतवर देश कहो, सब कुछ कहो। America की एक बहुत बढ़िया सी चाल थी जो किसी टाइम पर एंशिएंट पीरियड में, अ, अ, जो प्री मॉडर्न पीरियड जिसमें अंग्रेज़ आए थे भारत में, उनकी किसी न किसी सहायक संधि से मिलता जुलता नजर आता है। America ने कहा कि मैं दुनिया में लड़ता फिर रहा हूँ और अलग-अलग जगह पे लड़ रहा हूँ, क्योंकि मैं अलग-अलग जगह पे लड़ रहा हूँ तो मुझे वो लड़ाई अकेले नहीं करनी, वो अपने दोस्तों के साथ मिलकर करनी है। तो उसने क्या किया, हर जगह पर अपने दोस्त बनाए और दोस्त इस तरीके से बनाए, और दोस्त जो हैं वो इस तरीके से बनाए कि उन सबकी लड़ाइयों को अपनी लड़ाई बना लिया और यूं कहें कि अपनी लड़ाइयों को उन सबकी लड़ाई बनाकर आगे खड़ा कर दिया। अब ऐसी सिचुएशन के अंदर यहाँ समझिए, क्योंकि उसे लड़ना था और लड़ाई जो है वो काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली होती है, ऐसी सिचुएशन में America ने एक प्लान बनाया ज़बरदस्त, और प्लान ये था कि लड़ूंगा तुम्हारे लिए मैं और मेरे लिए तुम लड़ोगे, सब मिलकर लड़ेंगे, तुम सबकी रक्षा की गारंटी मेरी, लेकिन तुम सबको मेरे को पैसे देने पड़ेंगे। अंग्रेज़ों की सहायक संधि यही। अब इसीलिए अंग्रेज़ों की सहायक संधि के ऊपर तो अभी आते हैं, लेकिन यहाँ अगर आप मोटे तौर पर देखें तो America ने इसके लिए क्या किया, America ने रशिया को अपना दुश्मन बनाया। रशिया से अगर लड़ाई कर रहा है तो जितने भी ये वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं इन सबको अपने साथ मिलाकर नाटो बना लिया। इसी तरीके से जब वो ईरान के साथ लड़ना शुरू करता है तो सारे अरब कंट्रीज़ के साथ मिलकर अब अरब कंट्रीज़ के साथ मिल जाता है। इसी तरीके से वो अफगानिस्तान में लड़ता है तो पाकिस्तान को अपना दोस्त करके सीएटो बना लेता है। इसी तरीके से जापान, कोरिया से लेकर अलग-अलग सबसे संधि करता है, ताइवान से, फिलीपींस से, सबसे संधि करता है। और यहाँ पर मजे की बात ये कि इन सब की रक्षा की गारंटी भी देता है और इसके बदले में इन सबसे या तो मनी लेता है या फिर या तो मनी लेगा, यानी मनी या फिर आर्मी का एक्सपेंस को बियर करवाएगा कि भैया मेरी जितनी भी आर्मी है उन सब का खर्चा आप उठाएंगे। और दूसरा वहां क्या किया जाएगा, या फिर उनको अपने आर्म्स एंड एम्यूनिशन बेचने की कोशिश करेगा, यानी अपने जो हथियार हैं वो बेचने की कोशिश करेगा। ऐसी सिचुएशन में अगर आप लोग देखते हैं यहाँ कितना ज़बरदस्त सिचुएशन है कि या तो अपने हथियार बेचकर पैसा लेगा, जैसे सऊदी अरेबिया के साथ हंड्रेड बिलियन डॉलर का एग्रीमेंट करता है कि आप 100 बिलियन डॉलर के हथियार मेरे से खरीदो, तो कितना ज़्यादा पैसा मिला होगा। और ऐसे में South Korea के साथ एक एग्रीमेंट कर रखा है कि South Korea असलियत में घिरा हुआ है दो बड़े देशों के साथ, या यूं कहें तीन। अब तीन में से दो बहुत बड़े हैं, एक तो ये नॉर्थ कोरिया किम जोंग उन वाला और एक China. ऐसे में South Korea ने जाकर दोस्ती कर ली America से, और क्योंकि इसकी दोस्ती America से थी तो जापान से तो दुश्मनी बचेगी नहीं, क्योंकि जापान भी America का दोस्त है। ऐसी सिचुएशन में South Korea की दो दुश्मनी या तो नॉर्थ America से है या China से है। अब इस दुश्मनी के बदले में या इस दुश्मनी के रिस्पॉन्स में असलियत में America को यह कहा गया कि आप हमारी रक्षा करेंगे। America कहता है ठीक है यार, आप हम तुम्हारी रक्षा कर लेंगे, लेकिन इस रक्षा के बदले में आप हमारे इस रक्षा करने के लिए हमारे 30,000 अमेरिकन सोल्जर्स जो हैं वो हर समय South Korea की धरती पर रहेंगे। 30,000 अमेरिकन सोल्जर्स जो हैं वो South Korea की धरती पर रहेंगे और इनका जो एक्सपेंस है, इनका जो एक्सपेंस है वो America और South Korea जो है, America एंड South Korea मिलजुल कर बियर करेंगे, मिलजुल कर बियर करेंगे, यानी दोनों के दोनों इसकी 30,000 सेना का खर्च का बोझ उठाएंगे। अब ऐसे में यहां America और South Korea के रिलेशंस में कोई प्रॉब्लम नहीं थी, लेकिन अगर आप देखते हैं तो 2008 के बाद America की जो जीब थी वो जेब थी वो ढीली होने लगी, कमज़ोर होने लगी, पैसा कम होने लगा। तो यहां पर ओबामा ने तो किसी भी तरीके से सिचुएशन को कोई समस्या नहीं थी, जैसी थी वैसी ही रही। लेकिन अगर आप देखेंगे तो यहां पर ट्रंप जैसे ही आए, ट्रंप ने आते ही कलेश करना शुरू किया और स्पष्ट शब्दों में South Korea को कहा कि या तो आप अभी के खर्चे का 5 गुना पैसे दो, वरना भूल जाओ कि America की सेना यहां रहेगी, China को बाद में निपटूंगा, पहले तुम पैसे दो। सोचकर देखिए, ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन की इस डिमांड का रिस्पॉन्स ये था कि ट्रंप 4 साल रहे, 4 साल में ट्रंप और South Korea की कोई खास बातचीत नहीं हुई, रिलेशंस अपने सबसे निचले स्तर पर थे। ऐसी सिचुएशन के अंदर हालात ये थे कि America का बहुत सारे दोस्त जैसे जर्मनी, डेनमार्क से लेकर फ्रांस तक America से नाराज चल रहे थे। एग्जैक्टली उसी तरीके से South Korea से भी बहुत ज़्यादा अच्छे रिलेशंस नहीं थे, जापान से भी बहुत ज़्यादा अच्छे रिलेशंस नहीं थे, क्योंकि South Korea और जापान से अच्छे रिलेशंस नहीं थे। यही रीज़न था कि America के रिलेशंस अपने दोस्तों के साथ बिगड़ रहे थे। लेकिन एकदम से अगर आप देखते हैं, ट्रंप के बाद आए बाइडन।
बाइडन की पॉलिसी ये है कि हम अपने दोस्तों को दोबारा से अपने साथ जोड़ेंगे और अपनी पोजीशन को मजबूत करेंगे, यानी हमारी लड़ाई में जो हमारे दोस्त भागीदार थे वो भागीदार बने रहेंगे, उनसे बात करते हैं। अब बात करते हैं में आकर बाइडन ने ट्रंप का जो खेल था वो समझ में आ गया। ट्रंप ने दबाव डाला और South Korea की हालत खराब थी, वो चाहता भी नहीं था कि अमेरिकन जाएं, लेकिन पांच गुना पैसे एकदम से बढ़ा देना कोई जायज़ भी नहीं था। इसलिए जैसे ही बाइडन आए, बाइडन ने South Korea के प्रेसिडेंट से जैसे ही डिस्कशन करना शुरू किया तो यहां पर प्रेसिडेंट, अ, साउथ कोरियन गवर्नमेंट से जैसे ही डिस्कशन करना शुरू किया, इनका नाम था मून जो इन, इनसे जैसे ही डिस्कशन करना शुरू किया तो इन दोनों के बीच में खतरे को देखते हुए इनके लिए ये खतरा और इनके लिए ये दोनों खतरे, ऐसे में ये दोनों के दोनों दोस्त तो होने ही होने हैं। ऐसी सिचुएशन में ये मामला अब तय हुआ है कि नया एग्रीमेंट हो गया है और इस नए एग्रीमेंट के अंदर आप देखेंगे कि South Korea जो है America को दिए जाने वाले पैसे में एक अमाउंट को इंक्रीज कर रहा है, हथियार खरीदेगा, पैसे बढ़ाएगा, हथियार खरीदेगा और पैसे बढ़ाएगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि यहां से America की सपोर्ट South Korea को जारी रहेगी। America को South Korea की जो सपोर्ट है वो जारी रहेगी, क्योंकि यहाँ ये South Korea है जिसकी राजधानी सियोल है, इसका जो सी कोस्ट है उसके एक तरफ China है और लैंड बॉर्डर जो है वो नॉर्थ कोरिया से मिलता है, नीचे के जापान को छोड़िए। लेकिन अगर आप यहाँ देखते हैं तो China का और साउथ नॉर्थ कोरिया का दबाव South Korea पे इतना ज़्यादा है कि उसे इस एरिया में America की ज़रूरत है। और दूसरा, America को भी South Korea की ज़रूरत इसलिए ज़्यादा है क्योंकि आने वाले समय में यहाँ South Korea अगर कमज़ोर होता है या नहीं होता है या गिर जाता है तो China की पोजीशन इस पूरे इलाके के अंदर बहुत ज़्यादा मजबूत होगी और America यहाँ पर खड़ा भी नहीं हो पाएगा। और यही एक सिचुएशन है, और यही एक सिचुएशन है जिसके चलते ट्रंप भले ही गुस्से से काम ले रहे हों, लेकिन यहाँ पर बाइडन ने और मूंग इन से, मूंग जो सिंह ने काफ़ी ज़्यादा सोच समझ के कदम उठाया और बीच के रास्ते को अपनाए रखा और America का यहाँ पर एक दोस्त जो है वो मजबूती के साथ America के साथ खड़ा हुआ है। तो दोस्तों ये एक छोटी सी इंफॉर्मेशन दोनों देशों के बीच की, और इसमें आप लोगों को किस तरीके से क्या प्रॉब्लम आई या क्या चीज़ और इम्प्रूव करनी चाहिए थी वो सजेशन दे और हमसे जुड़े रहें। लाइक सब्सक्राइब शेयर के लिए तो रिक्वेस्ट कर चुका हूं, बाकी देखा जाएगा। धन्यवाद।
You can download our app from Play Store for free live demo classes.